Hey everybody, welcome back to Genuine Airdrops channel once again guys. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में आप सभी के साथ मैं बात करने वाला हूं about Polygon zkEvm layer two blockchain के बारे में। दोस्तों हम लोगों ने काफ़ी सारी लेयर टू ब्लॉकचेन कवर करी हैं, जैसे कि build on base, base on build, Coinbase की blockchain, Arbitrum, Optimism, Starknet, Linea, zksync and और भी डे बाय डे कुछ ना कुछ अच्छे प्रोजेक्ट आ रहे हैं लेयर टू के ऊपर, तो वो भी आपके साथ शेयर करे हैं। लेकिन पॉलीगॉन के लेयर टू के बारे में अभी तक कोई भी स्पेसिफिक वीडियो आपके साथ मैंने शेयर नहीं करी है दोस्तों, क्योंकि यही उम्मीद थी कि पॉलीगॉन का एयर ड्रॉप आना शायद मुश्किल है, क्योंकि ऑलरेडी मैटिक टोकन मार्केट के अंदर है। लेकिन इस चीज़ का डाउट रिसेंटली कुछ दिन पहले जो पॉलीगॉन मैटिक के सीईओ हैं Sandeep नैलवाल, उन्होंने यहाँ पर दूर कर दिया है और यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया है, थ्रो फॉरवर्ड स्टेटमेंट दिया है, साफ एंड क्लियर कट में, कोई यहाँ पर क्लू नहीं दिया है, एकदम साफ बात यहाँ पर बोली है। एंड ये बात क्या बोली उन्होंने, plus there is no rule that existing token can not give, can not do a massive air drop. मतलब कहने का यह है कि यहाँ पर उन्होंने जो बात चल रही थी और किसी को रिप्लाई देते हुए ये बोला आ, जो एग्जिस्टिंग टोकन है और वो अपना लेयर टू लेकर आ रहा है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो एयर ड्रॉप नहीं कर सकता, वो एयर ड्रॉप कर सकता है। अगर दोस्तों यहाँ पर हम डिटेल से बात करें, मैटिक की करंट सप्लाई को देखें, सर्कुलेशन के अंदर क्या है, टोटल कितनी है, कितनी बची है, तो वो हम इस वीडियो में कवर करेंगे। और अगर दोस्तों ये एयर ड्रॉप देते हैं तो हम लोग फोर डिजिट एयर ड्रॉप यहाँ से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वही एक आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को दोस्तों लाइक दबाकर ठोकिएगा। पिछले दो तीन वीडियो से आप लोगों ने लाइक्स काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज़ कर दी हैं। वीडियो में लाइक की कमी मत रखा करो दोस्तों, जो कि चैनल को ग्रो करने में, हम सभी को ग्रो करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। इतनी ज़्यादा दोस्तों मेहनत से आपके साथ कंटेंट शेयर करते हैं, क्योंकि कंटेंट के बैक एंड जो पूछे दोस्तों मेहनत होती है, नरिश करना, फिल्टर करना, सब चीज़ें, तो उन सब चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। तो बस एक लाइक की उम्मीद होती है, लाइक कर दो। एम करते हैं दोस्तों 500 लाइक हम लोग इस वीडियो पे रीच कर पाएंगे। तो अभी बात करते हैं, मेन मुद्दे पर आते हैं दोस्तों, और समझते हैं कि क्या Polygon zkEvm के अंदर स्टिल अभी भी पोटेंशियल है, क्या मैटिक टोकन के अंदर स्टिल पोटेंशियल है कि वो मैटिक टोकन का एयर ड्रॉप दे सकता है। दोस्तों Sandeep नैलवाल ने जैसे कि यहाँ पर बोला, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग बता दिया कि ये लोग एयर ड्रॉप देने के यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर लग रहे हैं, इनकी इच्छा काफ़ी ज़्यादा लग रही है एयर ड्रॉप के रिगार्डिंग, एयर ड्रॉप दे सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। और अगर हम पॉलीगॉन की सप्लाई को देख देखें तो उसमें अभी भी कुछ ना कुछ परसेंट बाकी है जो अभी टीम के अंडर में है या अनअलोकेटेड है। हम सभी को पता है पॉलीगॉन दोस्तों एक लेयर वन चेन है, और हम सभी को ये भी पता है पॉलीगॉन का zkEvm layer two ये पर ये लोग लेकर आने वाले हैं इथेरियम के ऊपर। इसका टेस्ट नेट भी चल रहा था जो कि हम लोगों ने ज्वाइन किया था, और अभी यहाँ पर मेन नेट को लेकर के आ, मैंने आपके साथ थ्रेड शेयर किया है। दोस्तों अगर पॉलीगॉन की सप्लाई को देखा जाए तो यहाँ पर आप देखेंगे, जैसे कि कॉइन मार्केट कैप पर आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि पॉलीगॉन की सप्लाई यहाँ पर टोटल टेन बिलियन है, ठीक है। टोटल एंड मैक्सिमम जितनी भी सप्लाई है वो टेन बिलियन है, जिसमें से nine point two five billion tokens circulation के अंदर, यानी कि ninety two point five percent, seven point five percent बचे हुए टोकन है वो स्टिल अभी मार्केट के अंदर नहीं है।
और अगर दोस्तों हम यहाँ पर टोकन अनलॉक पर आए तो ये भी सेम यही चीज़ बता रहा है कि nine point two five billion यहाँ पर टोकन मार्केट के अंदर हैं, बाकी के साढ़े सात सौ million token, seven hundred and fifty million token कहाँ पर हैं। तो उसके बारे में डिटेल से यहाँ पर इस यहाँ पर भी नहीं बताया हुआ है। यहाँ पर बताया हुआ है कि टोटल जो है रिमेनिंग लॉक्ड, कोई भी टोकन लॉक्ड नहीं है, सब अनलॉक हो चुके हैं इनकी वेस्टिंग वेस्टिंग के हिसाब से। और अगर हम दोस्तों यहाँ पर ड्रॉप स्टेप पर आएँ जो कि टोकन अनलॉक को ट्रैक करके बताता है, same to same as token unlock की तरह, ये भी एक वेबसाइट काफ़ी अच्छी है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर वेस्टिंग वाले सेशन में आप देखोगे यहाँ पर टोकन अनलॉक प्रोग्रेस के बारे में बताया हुआ है, जिसमें बताया हुआ है कि 87.99% यहाँ पर टोकन अनलॉक्ड हो चुके हैं ऑन ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर। यहाँ पर थोड़ा सा पुराना है, मतलब डेटा जो है वो अपडेट नहीं हुआ है। बाकी इसमें एक चीज़ बताई हुई है कि सीड वाले हंड्रेड परसेंट लग चुके हैं, main sale hundred percent, advertiser, early support, इन्होंने टू थाउजेंड नाइनटीन में अर्ली सपोर्टर को कुछ ना कुछ रिवॉर्ड दिया होगा तो वहाँ पर वो भी हंड्रेड परसेंट अनलॉक हो चुके हैं। um, टीम के लिए हंड्रेड परसेंट अनलॉक यहाँ पर हो चुके हैं, फाउंडेशन के हंड्रेड परसेंट अनलॉक हो चुके हैं, इकोसिस्टम में भी हंड्रेड परसेंट अनलॉक्ड हैं लेकिन अनअलोकेटेड हैं। तो यहाँ पर जो साढ़े सात सौ टोकन, साढ़े सात सौ million, seven hundred fifty million tokens बचे हुए हैं, ये हो सकता है दोस्तों ये इकोसिस्टम के पार्ट में से टोकन हो जो अभी यहाँ पर अनलॉक तो हैं, सर्कुलेशन के अंदर नहीं है, लेकिन, लेकिन अनअलोकेटेड हैं। अनअलोकेटेड से मतलब ये है कि टोकन अनलॉक हैं लेकिन ऐसे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के अंदर रखे गए हैं जहाँ पर उसको अभी यूज़ नहीं किया जा रहा है। और हो सकता है टीम के माइंड में इसको लेकर के कोई चीज़ हो, यहाँ पर इकोसिस्टम के अंदर से जो साढ़े सात सौ मिलियन टोकन्स बचे हुए हैं अभी, वो टोकन शायद हो सकता है यहाँ पर, जैसे कि Sandeep नैलवाल ने बोला कि एयर ड्रॉप ये लोग दे सकते हैं अपने अर्ली सपोर्टर्स को। अब अर्ली सपोर्टर को देंगे, किसको देंगे वो नहीं पता, क्राइटेरिया नहीं पता, लेकिन हम लोग अपनी स्पेकुलेशन से यहाँ पर आपके साथ थ्रेड शेयर किए हैं, इसको हम लोग फॉलो कर सकते हैं एंड इसी बेसिस पे शायद हम लोगों को एयर ड्रॉप मिल सकता है अगर इनका एयर ड्रॉप आता है। और अगर एयर ड्रॉप आता है दोस्तों तो हम लोग फोर डिजिट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फोर डिजिट का मतलब हुआ वन थाउजेंड डॉलर और उससे ज़्यादा भी हम लोग यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो इस थ्रेड को, इस थ्रेड का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग इसको सबसे पहले तो लाइक एंड रिट्वीट कर देना बहुत सारा, और उसके बाद आप Polygon zkEvm के बारे में समझ सकते हैं हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हैं। हम लोग ब्रिजेस का swap, lending, borrow, N F T and कुछ उसके अलावा और बहुत सी चीज़ें जो इस थ्रेड के अंदर शेयर करी हैं। थोड़ा सा रिकैप मैंने दोस्तों आपके साथ यहाँ पर शेयर किया है कि हम लोगों ने क्या क्या यहाँ पर किया है। हम लोगों ने पॉलीगॉन की zkEvm S B T यानी कि सोल बाउंड एन एफ टी को क्लेम किया है। इसके बारे में दोस्तों ट्विटर पर आपके साथ शेयर किया था एंड इनके दो तीन राउंड चालू हुए थे, ठीक है। कुछ एक राउंड ऐसा था जब मैंने पोस्ट शेयर करी थी तो उस टाइम पर लोग इसको क्लेम, मतलब आ, हर कोई इसको वो नहीं कर पा रहा था, मिंट नहीं कर पा रहा था, लेकिन उसके थोड़ी देर बाद ही दूसरा राउंड चालू हुआ था एंड काफ़ी सारे लोगों ने मिंट भी किया, टेलीग्राम पर भी आपके साथ इसके बारे में शेयर किया था। लेकिन ये I guess um, ये इथेरियम मेन नेट पर था तो ट्रांजेक्शन फीस को लेकर के काफ़ी सारे लोग, हम सभी लोग ऑफेंड थे शायद।
बट दोस्तों क्या है ना, कभी-कभी कुछ चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट होती हैं कि ऐसा लगता है कि अगर थोड़ा बहुत फ़ीस देनी पड़ भी रही है, थोड़ा बहुत से मतलब है दस पंद्रह डॉलर या बीस डॉलर में फ़ीस देनी पड़ भी रही है, तो उसको हम रिस्क में डाल सकते हैं कि ऐसी इन्वेस्टमेंट है वो फ़ीस भी कि वो इन्वेस्ट करने के बाद, उस फ़ीस में देने के बाद शायद हम लोगों को फ्यूचर में अच्छा रिवॉर्ड मिल सकता है, क्योंकि जिस प्रोजेक्ट की तरफ से वो आइटम आ रहा है, वो एनएफटी मिल रही है, वो कोई छोटा मोटा प्रोजेक्ट नहीं है और स्टिल वो अभी प्रोग्रेसिंग स्टेज के अंदर है काफ़ी ज़्यादा। तो यही सोचते हुए हम लोगों ने इसको मिंट किया था। मिंट करने के पीछे यही एक रीज़न था मेरा तो पर्सनली। इसके अलावा दोस्तों हम पॉलीगॉन के ऊपर टेस्टनेट थ्रेड काफ़ी पहले भी शेयर कर चुके हैं 2022 में दिसंबर में, तो होपफुली आपने वो भी चेक किया होगा पहले। तो बाकी अभी हम लोग क्या कर सकते हैं, पॉलीगॉन का जो ऑफिशियल इनका ब्रिज है और लेयर वन से ले इथेरियम चेन से हम यहाँ पर सीधा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप स्क्रीनशॉट को फॉलो करेंगे, वॉलेट कनेक्ट किया, zkEVM पर क्लिक करा, ब्रिज हमें करना है, क्लिक ऑन द ब्रिज हमने किया, एंड यहाँ पर आरपीसी आप ऐड टू वॉलेट पर क्लिक करेंगे तो मेटामास्क के अंदर आपको पॉपअप आ जाएगा आरपीसी ऐड करने का। फिर आप अपने इथेरियम मेन नेट से आप Polygon zkEvm में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जो ब्रिजिंग की फ़ीस लगेगी दोस्तों वो हमें देनी पड़ेगी पंद्रह बीस डॉलर जो भी चल रही होगी। ऐसा करने से आपके पास कुछ इथेरियम आपके पास Polygon zkEvm layer two के अंदर आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों सिंपल वही एक फंडा है, हमारा मेन मकसद क्या है जो कि आपके साथ मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, our main motive is to make transaction and volume, यानी कि high transaction and higher volume, maximum transaction and higher volume हम लोगों को यहाँ पर क्रिएट करनी है, जो कि हमारा मेन मकसद है और हर प्रोजेक्ट में हमारा मेन मकसद यही रहता है, ठीक है। और उसके अलावा प्रोजेक्ट की अर्ली एसबीटी या एनएफटीज़ या ओट्स आ रही हैं वो हमें लेनी है, या कुछ उनके रोल्स मिल रहे हैं वो हमें लेने हैं। तो यही दोस्त यही होता है दोस्तों अर्ली यूज़र बनना, इसी को अर्ली यूज़र बनना बोलते हैं। बाकी जो Polygon zkEvm को ब्रिज हैं, जो थर्ड पार्टी ब्रिजेस हैं वो कौन कौन से हैं, जैसे कि Orbiter Finance, Bungee protocol, Bungee exchange, Celer and layer swap, ठीक है। इनका यूज़ करते हुए हम लोग ब्रिज कर सकते हैं, जिसमें कि मैं आपको रिकमेंड करूंगा लेयर स्वैप, जिसमें फ़ीस काफ़ी कम लगती है, एक चेन से दूसरी चेन पर आप स्वैप कर सकते हो ईजिली। I guess दो ढाई डॉलर की फ़ीस में काम यहाँ पर हो जाता है। मैं इथेरियम चेन की बात नहीं कर रहा हूँ, इथेरियम चेन पे तो हमेशा ज़्यादा फ़ीस ही लगेगी क्योंकि उसकी वहाँ पर कंजेशन काफ़ी ज़्यादा हाई है। बाकी इन जो ये जो प्रोजेक्ट हैं जैसे कि ऑर्बिटर और बंजी, लेयर स्वैप, इनके खुद के टोकन नहीं है, सिर्फ सेलर नेटवर्क का अपना खुद का टोकन है, बाकी इन तीनों ब्रिजेस के अपने खुद के टोकन अभी नहीं है। तो इनको यूज़ करने का एडवांटेज हमें फ्यूचर में मिल सकता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों कुछ ऐसे अपकमिंग प्रोजेक्ट थे जो आपके साथ शेयर करते हैं, जैसे ghost chain. Ghost chain Polygon zkEvm पर आ रहा है, जो कि इंटरऑपरेबल बेस एक एनएफटी मार्केट प्लेस है। जैसे कि हम लोगों ने पॉलीहाइड्रा के बारे में बताया था, हम लोगों ने लास्ट, लास्ट वीडियो में दोस्तों यहाँ पर बात किया था होलोग्राफ के बारे में, वो भी दोस्तों एक ओमनी इंटरऑपरेबिलिटी बेस, एक ओमनी चेन बेस, एक layer zero base N F T bridging protocol है। तो कुछ इसी तरीके से यहाँ पर ये भी जो प्रोजेक्ट है गोस्ट चेन, ये भी कुछ इस तरीके का है जो कि पॉलीगॉन zkEVM को सपोर्ट कर रहा है। इनका एयर ड्रॉप चल रहा है दोस्तों, और एयर ड्रॉप को आप अभी भी ग्रैब कर सकते हैं, टोकन्स वहाँ पे मिल रहे हैं। तो अभी गोस्ट चेन के ऊपर एनएफटी को मिंट कर सकते हैं, टेलीग्राम बॉट को ज्वाइन करके प्रोफाइल को कंप्लीट कर सकते हैं एंड इनकी इवेंट्स आते रहते हैं, उसकी मदद से टोकन तो अर्न कर ही सकते हैं, साथ ही साथ में रेफर करके भी अर्न यहाँ पर कर सकते हैं। तो इस प्रोजेक्ट को भी आप लोग देख लेना ज़रूर। कैशमिर लैब्स के बारे में हम लोगों ने लास्ट वीडियो में भी और थ्रेड में बात किया था। तो ये प्रोजेक्ट हैं जो zkEVM के ऊपर आ रहे हैं। I guess इसके अलावा कुछ और प्रोजेक्ट हैं वो भी आ रहे हैं, लेकिन अभी वो मुझे थोड़ा याद नहीं आ रहा कौन कौन से प्रोजेक्ट हैं। जो जो मुझे समझ में आया था दोस्तों, जो जो मुझे याद थे माइंड के अंदर थे, वो मैंने आपके साथ इस थ्रेड के अंदर मेंशन किए हैं। And currently active dApps which are live on Polygon zkEVM, we can use different protocols are like a quick swap को हम लोग यूज़ कर सकते हैं जो कि Polygon zkEvm को सपोर्ट कर रहा है ऑलरेडी। हम सभी को पता है क्विक स्वैप काफ़ी पुराना डेक्स है पॉलीगॉन के ऊपर। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर विक्स प्रोटोकॉल है, ओविक्स प्रोटोकॉल के नाम से यहाँ पर दोस्तों ये एक लैंडिंग बोरोइंग प्रोटोकॉल है, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। एंड जोनिक एनएफटी मार्केट प्लेस है, इस मार्केट प्लेस पे आप जा करके अपना पॉलीगॉन नेटवर्क zkEVM नेटवर्क से, जैसे कि यहाँ पे मेंशन किया है, वहाँ से कनेक्ट करके कुछ ना कुछ NFT buy sell transaction यहाँ पर आप कर सकते हैं। तो जब आप यहाँ पर आएंगे अपने मेटामास्क से कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा पॉलीगॉन zkEVM का ऑप्शन, ठीक है। बाकी दोस्तों अभी एक दो दिन पहले आप सभी के साथ मैंने एक टेलीग्राम पर पोस्ट शेयर करी थी mint Poopster NFT on Zeta chain के नाम से, ठीक है। और जब आप इस पोस्ट को ओपन करते जो यहाँ पर मैंने आपके साथ लिंक शेयर किया था, तो इसके अंदर मैंने यहाँ पर एक और चीज़ मेंशन करी थी, we can also mint this NFT on nine different chains, ठीक है। तो जब आप यहाँ पर इस पोस्ट को ओपन करेंगे तो यहाँ पर क्या था कि नाइन डिफरेंट चेन्स पर हम लोग मिंट कर सकते हैं इस एनएफटी को। एंड ये इसकी मिंटिंग पब्लिक के लिए लाइव हो गई थी, जो कि टेलीग्राम पर जब मैंने पोस्ट करा था तो पब्लिक के लिए लाइव हो गई थी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, पॉलीगॉन zkEVM पर भी और मेन नेट पर, टेस्ट नेट पर, यहाँ पर भी हम लोग मिंट कर सकते थे। और पर्सनली मैंने भी इसको मिंट किया था और यहाँ पर ऐसा कुछ सीन नहीं था कि आपका एड्रेस वाइट लिस्टेड होना चाहिए। और अगर स्टिल अगर आपने अभी भी मिंट नहीं करी तो अभी भी आप मिंट कर सकते हो, उसमें काफ़ी सारी चेन्स हैं। ऐसा होगा देखो, अगर हम ज़्यादा चेन्स पे मिंट करेंगे, जैसे कि ज़ीके एरा पर हम लोग मिंट करते हैं तो यहाँ पर हमारी ट्रांजेक्शन काउंट होगी, ठीक है। पॉलीगॉन जी ई वी एम पर हम लोग मिंट करते हैं तो हमारी ट्रांजेक्शन काउंट होगी। टेस्ट नेट पर भी आप करना चाहो तो कर लेना, बेस टेस्ट नेट के ऊपर करना चाहते हो तो कर सकते हो, स्क्रॉल टेस्ट नेट के ऊपर करना चाहते हो तो कर सकते हो, मेंटल टेस्ट नेट के ऊपर करना चाहते हो, लीनिया के ऊपर करना चाहते हो, तो इन सभी के आप ऊपर इनको मिंट कर सकते हैं जिनके करंटली टेस्ट नेट चल रहे हैं और मेन नेट चल रहे हैं। ऐसे प्रोजेक्ट जिनकी एयरड्रॉप आने की पॉसिबिलिटी है तो वहाँ पर आप ट्रांजेक्शन कर लो। आपको तो बहाने ढूंढने हैं दोस्तों ट्रांजेक्शन करने के कोई ना कोई, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि ओमनी सी पर जाएंगे, यहाँ पर आएंगे एंड यहाँ पर मिंट का आ रहा है, यहाँ पर बोल रहा है कि eight thousand three hundred fifty four N F T अभी बाकी रह चुकी है, मिंटिंग प्राइस फ्री है, जस्ट हमें ट्रांजेक्शन फीस पे करनी है। तो क्या प्रॉब्लम है इसको मिंट करने में, हम इसको मिंट कर लेते हैं। और इसको हम कहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं, जोनिक N F T market place पर हम लोग इसको ट्रेड कर सकते हैं। अगर इसकी हम फ्लोर प्राइस देखें तो क्या फ्लोर प्राइस चल रही है इसकी, नौ डॉलर की यहाँ पर फ्लोर प्राइस है इस एक एन एफ टी की, जो कि हमें फ्री में मिल रही है। हालांकि इसका वॉल्यूम वॉल्यूम दोस्तों कुछ खास नहीं है, लेकिन कर सकते हैं, ठीक है।
अगर आप इसको सेलिंग पे लगा भी दोगे ना नौ डॉलर में तो कभी ना कभी सेल हो ही जाएगी, अगर लोग डंप नहीं करते हैं तो, ठीक है। तो होपफुली आपको जोनिक के बारे में समझ में आ चुका है और जो मैंने अभी आपको बताया एनएफटी के बारे में, उसको मिंट करने से आप जोनिक के ऊपर भी कुछ ना कुछ ट्रांजेक्शन कर लोगे। अब दोस्तों यहाँ पर बात रही ओविक्स प्रोटोकॉल की, तो ओविक्स प्रोटोकॉल पर क्या सीन है, आप थोड़ा सा यहाँ पर करेंगे स्क्रॉल डाउन तो नंबर नाइन वाले थ्रेड में आपको बोला है look over OVX for lending and supply. तो लैंडिंग एंड सप्लाई और ओविक्स प्रोटोकॉल को यूज़ करना दोस्तों कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ओविक्स की तरफ से अभी कोई ऐसी हिंट नहीं है, ना ही कोई इनका इवेंट चल रहा है, ना ही टोकन मैट्रिक के बारे में ज़्यादा कुछ कंफर्म है। लेकिन अगर आपको जिस Polygon layer 2 के ऊपर ट्रांजेक्शन कंप्लीट करनी है और कुछ ना कुछ यहाँ पर लैंडिंग एंड बोरोइंग यहाँ पर करनी है, सप्लाई करना है, तो आप कर सकते हो। छोटे मोटे अमाउंट का, 2-3 डॉलर का, 4-5 डॉलर का आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ पर लास्ट में दोस्तों आप सभी के साथ मैंने इकोसिस्टम पेज के बारे में शेयर किया है, जिसमें पॉलीगॉन के ऊपर जो भी प्रोजेक्ट आ रहे हैं zkEvm के ऊपर, तो zkEvm Polygon की इकोसिस्टम के अंदर कौन-कौन से प्रोजेक्ट हैं जो आ रहे हैं, उनकी लिस्ट यहाँ पर हमें मिल जाएगी अच्छे से, जिसमें से मेन मेन चीज़ें आपके साथ मैंने थ्रेड के अंदर मेंशन कर दी हैं, ठीक है। बाकी पॉलीगॉन की तरफ से ऑफिशियली एक सर्वे का फॉर्म चल रहा है, गूगल सर्वे का, जिसको आप लोग यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हैं। ईजी टू फिल है, लेकिन थोड़ा सा लेंदी फॉर्म है तो टाइम लग सकता है। तो कुछ ऐसी चीज़ें यहाँ पर पूछी गई हैं जिनको आप फिल कर सकते हैं। जनरली सर्वे जो होता है ब्लॉकचेन से रिलेटेड, थोड़ा आपके बारे में, तो that's it, ठीक है, इतना है। बाकी आप इसको नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना, 6 पेज हैं, इसको आप आराम से फिल कर देना, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसमें दोस्तों इंपॉर्टेंट क्या है, फिल करना ज़रूरी है या नहीं, I don't know, just इसको फिल कर देते हैं, नो बडी नोज। पॉलीगॉन के ऊपर दोस्तों बस हम यही कुछ टास्क कर सकते हैं। और इसके अलावा मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा, हम लोगों ने सोचा था कि पॉलीगॉन के ऊपर जैसे कि मैटिक में कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं, वो ट्रांजेक्शन हमारी ten cent, twenty cent, thirty cents के अंदर काम हो जाता है। लेकिन अगर मैं Polygon zkEvm layer 2 की बात कर रहा हूँ, तो जैसे कि मैंने क्विक स्वैप के ऊपर कुछ स्वैप करने का ट्राई किया एंड यहाँ पर जो फीस है दोस्तों वो टू पॉइंट फाइव डॉलर लग रही है, ठीक है। ऐसा क्यों है, देखिए मैं आपको बताता हूँ। जितने भी प्रोजेक्ट हैं जो इथेरियम layer 2 के ऊपर आ रहे हैं, जैसे कि zksync हो गया, स्टार्क नेट हो गया, हम लोगों ने बात करी, कॉइन बेस मान लीजिए, ये जितने भी layer 2 आ रहे हैं, लीनिया हुआ, ये जितने भी layer 2 प्रोजेक्ट आ रहे हैं ना दोस्तों, इनकी फ़ीस दो ढाई डॉलर के आसपास ही लगेगी या उससे थोड़ी कम भी लग सकती है, ठीक है, एक डेढ़ डॉलर या टू पॉइंट फाइव डॉलर तक की फ़ीस। ऐसा इसलिए क्योंकि ये जो प्रोजेक्ट है इन्होंने इथेरियम लेयर 1 को रोल अप किया हुआ है। रोल अप का मतलब है उसमें फंक्शंस कुछ इस तरीके ऐड किए गए हैं, नोड्स को डिफरेंट तरीके से ऑपरेट किया गया है, यानी कि जो मेन नोड है, मेन ब्लॉकचेन के नोड है, उसके ऊपर एक और लेयर बनाई गई है, तो उस वजह से यहाँ पर जो फीस है वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो चुकी है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पैनी फीस लगेगी, टेन सेंट या फाइव सेंट्स के अंदर काम हो जाएगा। वो जब तक नहीं होगा layer 2 के ऊपर, जब तक इथेरियम की फीस इटसेल्फ एक डॉलर के अंदर नहीं आएगी, ठीक है। जब इथेरियम की फ़ीस एक डॉलर लगने लगेगी, दो डॉलर लगने लगेगी, तब जाके layer 2 की फ़ीस टेन सेंट, फाइव सेंट या उससे भी कम लगेगी। सो गाइस, मेरी नज़र में जो सबसे बेस्ट प्रोजेक्ट है करंटली, जो फीस के मामले में, ट्रांजैक्शन स्पीड के मामले में जो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट स्पीड दे रहा है layer 2 के अंदर ईवीएम बेस पर, वो है दोस्तों आर्बिट्रम। आर्बिट्रम को मैंने जो नोटिस करा है, पर्सनली फील किया है हम सभी लोगों ने कि आर्बिट्रम की फ़ीस दूसरी लेयर टू से काफ़ी कम है आर्बिट्रम की एंड ऑप्टिमिज्म की, एंड इनकी ट्रांजेक्शन भी करंट सिनेरियो के अंदर सही काम कर रही हैं चीज़ें। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम तो तब आती है ना जब काफ़ी ज़्यादा लोड आता है असली, तो तब पता चलता है ब्लॉकचेन का कि वो कितना लोड सहन कर सकती है जब उसके ऊपर ट्रैफिक आता है। जब ट्रैफिक आता है तब सबकी टैं टैं फिस हो जाती है। तो देखते हैं, खैर जो भी होगा फ्यूचर में अच्छा ही होगा। हमें तो दोस्तों बेसिकली अभी प्रॉफिट से मतलब है, तो अपना काम करते जाओ, प्रॉफिट निकालते जाओ। फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना है, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए प्रोजेक्ट के साथ, नए एयरड्रॉप के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and see you soon.